Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की चैप्टर वाइज एमसीक्यू क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करा रही हूँ जो वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education का प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी भी स्टेट के एग्जाम की, चाहे वह T G T, P G T, K V S, N V S, L T and Rajasthan P T I, D S S B, कोई भी एग्जाम हो, उन सभी एग्जाम्स के लिए सिलेबस के अकॉर्डिंग मेरे चैनल पे सभी वीडियोज हैं, सभी को देखकर आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year M C Qs question पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। और मैं डेली बेसिस पर Physical Education के चैप्टर वाइज एमसीक्यूज का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से आज मैं खेल मनोविज्ञान यानी Sports Psychology के एमसीक्यूज का यह पार्ट वन है। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं Sports Psychology के क्वेश्चन का, देखते हैं आप कितना तैयारी किए हैं। दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि वृद्धि को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला घटक है। इसमें से कौन घटक है वृद्धि को प्रभावित करने वाला सर्वाधिक? तो यह है अनुवांशिकता यानी हेरिडिटी। ठीक है, अनुवांशिकता जो है वह वृद्धि को सर्वाधिक प्रभावित करता है। ठीक है, एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धि और विकास का जीरो से तीन साल की उम्र का समय जाना जाता है। जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है, शिशु अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धि और विकास की प्रक्रिया सबसे ज्यादा किसके द्वारा प्रभावित होती है? तो दोस्तों जो हमारे वृद्धि और विकास यानी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है वो सबसे ज्यादा प्रभावित होती है नेचर तथा नर्चर। यहाँ पे नेचर का अर्थ अनुवांशिकी से है और नर्चर का अर्थ वातावरण से है। नेचर एंड नर्चर यानी कि प्रकृति और पोषण, ऐसे भी कह सकते हैं। ठीक है, प्रकृति और पोषण यानी अनुवांशिकी और वातावरण, ये इसको कई रूपों में दे सकता है। जैसे कि दोस्तों क्वेश्चन दिया है कि वृद्धि और विकास की प्रक्रिया सबसे ज्यादा किससे द्वारा प्रभावित होती है, तो यहाँ पे नेचर एंड नर्चर दिया है, कहीं पे अनुवांशिकी वातावरण देगा, कहीं पे प्रकृति एवं पोषण देगा, तो इसको आप कंफ्यूज मत होइएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरणीय कारकों को किस शक्ति के नाम से जाना जाता है? जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है, नेचर एंड नर्चर यानी कि प्रकृति और पोषण, अनुवांशिकी एवं वातावरण। यहाँ पे क्या बोला है कि पर्यावरणीय कारकों को किस शक्ति के नाम से जाना जाता है, तो उसको पोषण के नाम से जाना जाता है यानी नर्चर। ठीक है, आप समझ गए होंगे, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुवांशिकता का वास्तविक निर्धारण कौन करता है? जैसा कि दोस्तों एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक हमारे गुणों को हस्तांतरित करने में मदद करता है हमारे जीन्स, ठीक है, यानी डी एन ए। डी एन ए से जीन का निर्माण होता है और जीन्स जो होते हैं क्या करते हैं, हमारे गुणों को एक पीढ़ी से यानी माता पिता से अपने बच्चों में स्थानांतरित करते हैं। तो अनुवांशिकता का वास्तविक निर्धारण कौन करता है? तो जीन करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोमोसोम्स किसके अणुओं से बना होता है? जैसा कि दोस्तों क्रोमोसोम्स जो होता है वह डी एन ए अणु से बना होता है, ठीक है। डी एन ए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है, और इसी डी एन ए से जीन का निर्माण होता है जो हमारे गुणों को माता पिता से अगले पीढ़ी में हस्तांतरित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन्स का संवहन यानी कि ट्रांसमिशन कब होता है? तो जीन्स का जो संवहन होता है वो गर्भाधान के समय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुष एवं स्त्री कोशिकाओं यानी सेल्स का संयुक्त परिमाणिक नाम क्या है? तो इन दोनों के संयुक्त परिमाणिक नाम है गेमेटस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुष की जनन कोशिका को क्या कहते हैं? तो पुरुष की जनन कोशिका को शुक्राणु यानी स्पर्म बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीन्स कैसे कार्य करता है? तो जीन्स दोस्तों जोड़ों में कार्य करता है। कितने जीन्स यानी गुणसूत्र, ठीक है, ये कैसे काम करता है यानी क्रोमोसोम्स कैसे काम करता है? जोड़ों में काम करता है, यानी कि तेईस जोड़े गुणसूत्र हमारे शरीर में मानव में पाए जाते हैं, यानी कुल छियालीस गुणसूत्र, और जोड़ों में कहेंगे तो तेईस जोड़े, अक्सर ये जोड़ों में ही पाए जाते हैं, ठीक है। बाईस जोड़े गुणसूत्र जो होते हैं सेम होते हैं, और तेईसवां जोड़ी जो होता है पुरुषों में एक्स वाई एंड स्त्रियों में एक्स एक्स होता है, जिससे जो है बच्चे का जन्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्त्री की जनन कोशिका को किस नाम से जाना जाता है? तो उसको अंडाणु यानी ओवम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, पुरुष शुक्राणुओं में किस प्रकार के गुणसूत्र होते हैं? शुक्राणु यानी स्पर्म से किस प्रकार के गुणसूत्र होते हैं? तो पुरुष में एक्स और वाई प्रकार का गुणसूत्र होते हैं। नेक्स्ट है, स्त्रियों में लिंग संबंधी गुणसूत्र कौन होते हैं? तो इसमें एक्स एक्स होता है, जैसा कि आप सबको पता है। नेक्स्ट है, जीवन सूत्र किसे कहा जाता है? तो दोस्तों गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम को जीवन सूत्र कहा जाता है, ठीक है, क्रोमोसोम को जीवन सूत्र कहा जाता है। नेक्स्ट है, मानव व्यवहार को प्रभावित करने वाली बाह्य उत्तेजना शक्तियों अथवा परिस्थितियों को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको पर्यावरण के नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माता पिता तथा पूर्वजों से गर्भाधान के समय शुक्राणुओं एवं रजकणों के माध्यम से बालक को प्राप्त शारीरिक एवं मानसिक गुणों को क्या कहते हैं? तो इसको हम कहते हैं वंशानुक्रम यानी हेरिडिटी। ठीक है, वंशानुक्रम किसे कहते हैं? अपने माता पिता या पूर्वजों से प्राप्त गुणों को अपने बच्चों में अन्य पीढ़ी में स्थानांतरित करना ही वंशानुक्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सक्रिय प्रक्रिया के कारण बालक की शारीरिक क्षमता, संरचना, मानसिक योग्यता में वृद्धि होती है? तो किसमें होती है दोस्तों? परिपक्वता के कारण। किसके कारण? परिपक्वता के कारण, यानी कि परिपक्वता के कारण, ठीक है, मैच्योरिटी के कारण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक छोटा बच्चा किस तत्व की कमी से साइकिल नहीं चला पाता? दोस्तों इसमें चार ऑप्शन दिया है, परिपक्वता, अपरिपक्वता, प्रोटीन, वसा। जैसे कि दोस्तों कंफ्यूज होकर आप लगा देंगे अपरिपक्वता, लेकिन एक छोटा बच्चा किस तत्व की कमी से साइकिल नहीं चला पाता है? तो परिपक्वता की कमी से, ठीक है, मैच्योरिटी की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्म के पश्चात जिस प्रक्रिया के माध्यम से अनुवांशिकता सक्रिय रहती है तो उसे हम क्या कहते हैं? आप बताइए, आप सबको पता होगा, जीन्स। ठीक है, जीन्स के कारण ही जन्म के पश्चात अनुवांशिकता सक्रिय रहती है। जीन्स ही हमारे गुणों को माता पिता से संतान में यानी एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में हस्तांतरित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स प्लस वाई प्रकार के गुणसूत्रों का परिणाम क्या होता है? यानी कि एक्स गुणसूत्र और वाई गुणसूत्र के मिलने से क्या होता है? लड़के का जन्म होता है। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। जबकि यक्स और यक्स गुणसूत्र मिलेंगे तो क्या होगा? लड़की का जन्म होगा। तो दोस्तों इस प्रकार आप समझ गए। एंड दोस्तों मानव की विभिन्न क्षमताओं का संवहन कौन करता है? तो मानव की विभिन्न क्षमताओं का संवहन करता है जीन्स। जैसा कि इस क्वेश्चन का बार बार रिपीट हो गया, फिर भी आप गलती इसको मत कीजिएगा कि मानव के विभिन्न क्षमताओं का संवहन यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्षमताओं का हस्तांतरण कौन करता है? तो जीन्स करता है। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। एंड इसके सेकेंड पार्ट में और सारे क्वेश्चंस होंगे और डेली बेसिस पे अब आप प्रैक्टिस करते रहिएगा। डेली बेसिस पे मैं इसका प्रैक्टिस कराती रहूंगी सभी क्वेश्चंस का चैप्टर वाइज। तो बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।